दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jaipur metro rail corporation limited की तरफ से वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी जूनियर इंजीनियर पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। सैलरी यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाएगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Jaipur metro rail corporation limited की तरफ से 14 जून को निकाला गया है। यहाँ पर आप लोग नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हैं। ये संस्था गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के अंडर में आती है। तो फिलहाल यहाँ पर डेपुटेशन बेसिस पर वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पर सब लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर Civil के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी चार पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए, यहाँ पर नौ पोस्टों पर वैकेंसी है। जेई मैकेनिकल के लिए यहाँ पर एक पोस्ट पर वैकेंसी है और जेई इलेक्ट्रॉनिक के लिए यहाँ पर छः पोस्टों पर वैकेंसी है। जो लोग भी अभी वर्किंग में हैं as a junior engineer post पर इंडियन रेलवे, किसी भी metro rail corporation, Rajasthan government, state PSU या फिर सेंट्रल पीएसयू में, और मिनिमम आपके पास चार साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रहने वाला है। आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म लेना है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करना है। इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। ये सभी डॉक्यूमेंट आपके एक जुलाई तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। जैसे भी जानकारी आप लोग यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म में प्रोवाइड करेंगे उस हिसाब से शॉर्टलिस्ट करके यहाँ पर आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।